स्वागत है स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, ग्राफ का क्वेश्चन है कि the acceleration time graph for a particle moving along a straight line starting from rest is shown in figure. ये देखिए यहाँ पर acceleration time graph किसी एक बॉडी का दिया हुआ है और ये जो एक्सेलरेशन है ये धीरे धीरे यहाँ पे देखिए, यहाँ पर कुछ एक्सेलरेशन का वैल्यू आपको दिख रहा होगा जो कम हो गया, फिर और कम हो गया, फिर और कम हो गया, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है एक्सेलरेशन घट रहा है, समझ गए। जैसे जैसे टाइम यहाँ पे बढ़ रहा है मेरा एक्सेलरेशन घट रहा है और एक्सेलरेशन घटते घटते इस पॉइंट पे कितना हो चुका है, जीरो हो चुका है। तो इस जगह पर मेरा एक्सेलरेशन जीरो हो चुका है, ठीक है। मतलब कि आपको एक ऐसा ग्राफ ढूंढना है जो कि इसका वीटी ग्राफ को रिप्रेजेंट करे। तो सबसे आसान तरीका तो जो हम आपको बताने वाले वो ये है कि बी नंबर और सी नंबर नहीं होगा। इसका रीज़न कि ये एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है और वीटी ग्राफ जब भी स्ट्रेट लाइन देता है इस तरह से, तो यहाँ पर एक्सेलरेशन जो होता है वो कांस्टेंट होता है। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि वीटी ग्राफ ओरिजिन से चालू होकर एक स्ट्रेट लाइन है, तो यहाँ पर भी एक्सेलरेशन जो है ये कांस्टेंट है। क्यों? क्यों नेगेटिव एक्सेलरेशन है यहाँ पे। वेलोसिटी क्या है मेरा, नेगेटिव है, स्लोप क्या है मेरा, नेगेटिव है, एक्सेलरेशन क्या है मेरा, नेगेटिव है, बट कांस्टेंट है, स्ट्रेट लाइन है, ओरिजिन से पास होता हुआ। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि स्ट्रेट लाइन है जो ओरिजिन से स्टार्ट हुआ है और ये स्लोप इसका पॉजिटिव है, मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव है और कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन का वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है, इसमें भी एक्सेलरेशन का वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है। इसका मतलब कि ये दोनों ग्राफ तो होगा नहीं, कंफर्म है। अब बचा ए और सी, ए और डी, तो इतना जान लीजिए कि ए वाला सही है। इसका रीज़न आप डायरेक्ट ऐसे समझ सकते हैं, एक मिनट, इसका रीज़न आप डायरेक्ट ऐसे समझ सकते हैं कि शुरू में एक्सेलरेशन का वैल्यू ज़्यादा था, लेकिन जैसे जैसे समय बीता ग्राफ नीचे जाता गया, मतलब एक्सेलरेशन क्या हो गया, जीरो हो गया घटते घटते। तो भाई वेलोसिटी का ये जो ग्राफ है इसमें आप क्या करिए कि इसका स्लोप निकाल के देखिए। आप अगर इस पॉइंट पर स्लोप निकालते हैं तो यहाँ पर एक टेंजेंट ऐसे ड्रॉ करेंगे, और अगर आप इस पॉइंट पर स्लोप निकालते हैं तो आप यहाँ पे टेंजेंट ऐसे ड्रॉ करेंगे। और जब भी आप वीटी ग्राफ का स्लोप निकालते हैं तो टेंजेंट जो होता है जितना एंगल बनाता है उस टेन थीटा को हम लोग एक्सेलरेशन कहते हैं, मतलब slope of VT graph gives acceleration. तो यहाँ एक्सेलरेशन तो पॉजिटिव है, ठीक है, होना भी चाहिए क्योंकि स्लोप पॉजिटिव है। साथ ही साथ आप देख पा रहे होंगे कि स्लोप का वैल्यू बढ़ रहा है, मतलब एक्सेलरेशन यहाँ पे इंक्रीजिंग है।
बात समझ गए क्यों? देखिए आपका ये वाला एंगल कम है और ये वाला एंगल ज़्यादा है, इसका मतलब कि यहाँ पर स्लोप जो कि एक्सेलरेशन कहलाएगा, वीटी ग्राफ में स्लोप को एक्सेलरेशन कहते हैं, मतलब कि यहाँ पर जो स्लोप है वो कम है, यहाँ पर जो स्लोप है वो ज़्यादा है, मतलब इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन कम है और इस पॉइंट पे एक्सेलरेशन ज़्यादा है। तो इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ पर एक्सेलरेशन इंक्रीजिंग है, तो ये वाला ग्राफ भी नहीं होगा, ऑप्शन ए इसमें सही होगा। आप इसमें देख पाएंगे, देखिए वीटी ग्राफ कैसा ऐसा है, तो यहाँ पर देखिए आपका स्लोप कुछ इस तरह से बनेगा और यहाँ पर जो स्लोप बनेगा वो उसका एंगल कुछ ऐसा बनेगा। आप दोनों में से डिसाइड करिए कि कौन सा एंगल बड़ा है और कौन सा एंगल छोटा है। ये एंगल बड़ा है, ये थोड़ा घट गया, डाउन हो गया ग्राफ, तो यहाँ पर स्लोप डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे स्लोप डिक्रीज हो रहा है, दैट मीन्स कि आपका जो भी एक्सेलरेशन है वो यहाँ पर डिक्रीजिंग एक्सेलरेशन है, और यही मेरा इस ग्राफ में दिखाया गया है, decreasing acceleration with increasing time. और फाइनली यहाँ पर जाने के बाद देखिए ग्राफ एक स्ट्रेट ऐसा आ चुका है, ऐसा, यहाँ पर स्लोप जीरो भी हो गया, मतलब इस पॉइंट पे एक्सेलरेशन जीरो भी हो गया है, जो कि इस ग्राफ में आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये पूरा अच्छे से एकदम एक्सप्लेन किए हम इस ग्राफ को, ठीक है। तो I hope that this clear your doubt. Thank you so much for watching.